Which one of the following rearrangement is not permitted during somatic recombination in heavy chain and light chain of immunoglobulin? याद रखना कि जब भी हम heavy chain में बात करते हैं तो वी डी जे पाया जाता है और light chain में वी और जे बनता है, ठीक है। तो बेसिकली पहले डी जे और उसके बाद वी का ज्वाइंट होता है, तो बेसिकली जो वी और जे है वो डायरेक्ट ज्वाइन ना होके उसके बीच में कौन आ जाता है, डी आ जाता है, ठीक है ना भाई। तो डी जे तो पाया जाएगा, वी जे light chain में पाया जाएगा, वी और डी पाया जाएगा heavy chain में, बट heavy chain में वी और जे का डायरेक्ट ज्वाइंट नहीं होता है, इसके बीच में कौन पाया जाता है, डी पाया जाता है। दैट्स वाई ये नहीं हो सकता और यही आंसर हो जाएगा थर्ड।